यह बात अब सही लगने लगी है कि देर से मिला न्याय न मिले न्याय के बराबर होता है। 30 दिसंबर की वो शाम जब एक घर के अहाते में 10 लोग दाखिल हुए, गोलियां चलीं और अगले पल जब प्रेमवती की आंखें खुली तो उसके सामने उसके तीन बच्चों की लाशें पड़ी थी। लेकिन बदकिस्मत केवल प्रेमवती नहीं थी। उस शाम कई औलादें अनाथ हुईं, कई माँ-बाप बेऔलाद हुए और 1981 के फिरोजाबाद दलित नरसंहार में 10 लोग मारे गए। लेकिन आज ये कहानी आपको क्यों सुना रहा हूं, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि 42 साल बाद, यानी कि जो घटना 1981 में हुई उसका न्याय 2023 में कानून की किताबों के अनुसार दे दिया गया है। क्या, क्यों, कैसे, हर सवाल का जवाब इस वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। नमस्कार, मेरा नाम है Dharan, आप देख रहे हैं the mooknayak। ये कहानी 42 साल पुरानी है, लेकिन आज 2023 में फिरोजाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने इस मामले में 10 लोग जो आरोपी थे उनमें से जिंदा बचे एक व्यक्ति गंगा दयाल यादव को आजीवन कारावास की सजा सुनाई है और पचपन हजार रुपए का जुर्माना लगाया है। गंगा दयाल यादव उन 10 लोगों में शामिल थे जिन्होंने फिरोजाबाद में दलित हत्याकांड को, दलित मैसेकर को अंजाम दिया था, लेकिन आज वो अकेले बचे हैं जिनको ये सजा देखने को मिली है। और जब ये खबर उस दलित परिवार तक पहुंची जिन्होंने ये सब झेला था, तो उन्होंने 42 साल बाद एक राहत की सांस ली और एक रिपोर्टर को यह बात बताई, चलिए ये न्याय हम तक पहुंचा तो सही, लेकिन अगर ये पहले पहुंच जाता तो शायद शायद स्थिति कुछ अलग हो सकती थी। प्रेमवती एक रिपोर्टर को अपने पैर में लगी गोली का निशान दिखाते हुए कहती हैं कि 42 साल बीत गए हैं, लेकिन अभी तक हम तक न्याय नहीं पहुंचा था। अच्छा हुआ जो आप आए और ये जानकारी हम तक पहुंचाई। 42 साल बाद आज वो स्थिति बन चुकी है कि 10 में से 9 अपराधी मर चुके हैं और ज्यादातर गवाह भी इस पूरे केस में उनकी भी मृत्यु हो चुकी है। जो लोग इससे आहत हुए थे, खुद प्रेमवती की उम्र 75 साल हो चुकी है। जब यह घटना हुई थी, प्रेमवती ठीक ठाक तो नहीं, लेकिन अपनी उम्र को आसपास 30 साल के बताती हैं कि जब उनके घर में 10 यादव समाज के गुंडे पहुंचे तो वो 30 साल की थी, रसोई में खाना बना रही थी, उनके अहाते में उनके बच्चे खेल रहे थे और तभी उनके घर पर हमला होता है, उन, उनके तीनों बच्चों को मार दिया जाता है। उनके कई पड़ोसियों पर भी हमला होता है। कुल मिलाकर 10 लोगों की हत्या कर दी जाती है और 2 महिलाएं इसमें घायल हो जाती हैं। प्रेमवती के पैर में लगी गोली का घाव तो अब भर चुका है, लेकिन निशान आज भी जिंदा है। आज भी वो निशान चिल्ला चिल्ला कर इस देश के न्यायालयों को बता रहा है कि अन्याय हमारे साथ हुआ था, लेकिन अन्याय एक और हुआ है। न्याय समय पर न दिया जाना भी एक बहुत बड़े अन्याय का हिस्सा होता है। उस समय न्याय की बात करने के लिए बड़े-बड़े नेता फिरोजाबाद पहुंचे थे। खुद उस समय की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी फिरोजाबाद पहुंची और उन्होंने कहा कि हम आश्वस्त करते हैं कि जल्द से जल्द आप तक न्याय पहुंचेगा। उस समय के विपक्ष के बड़े नेता अटल बिहारी वाजपेयी ने तो पदयात्रा तक की थी, फिरोजाबाद तक वो पैदल चल कर गए थे और दलित परिवार को ढांढस बंधाया था कि हम आपके जो लोग आपके परिवार से जा चुके हैं उनको वापस तो नहीं ला सकते, लेकिन आपके न्याय की लड़ाई में आपके साथ खड़े जरूर हो सकते हैं। लेकिन ये पूरी घटना हुई क्यों थी? एक मामूली सी शिकायत के कारण। प्रेमवती के परिवार वालों ने एक शिकायत दर्ज करवा दी थी कथित ऊंची जाति से आने वाले लोगों के खिलाफ। उस इलाके में यादव परिवार की कुछ राशन की दुकानें थी और राशन सही से ना दिए जाने की शिकायत एक दलित परिवार ने करवाई और उसका खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ा। पूरे समाज में से 10 लोगों की गिनती कम करवाकर, जाति के दम्भ में आकर 10 लोगों की जान चली जाती है और कानून भी न्याय समय पर नहीं दे पाता है, तो दो तरफा अन्याय की मार इतने लंबे से मार झेलते आ रहे दलित समा-, समाज पर एक और बार पड़ जाती है। लेकिन न्याय मिलने में इतनी ज्यादा देरी हो कैसे गई कि घटना हुई 1981 में और अभियुक्त को सजा मिली 2023 में। इस बारे में जब सरकारी वकील राजीव उपाध्याय से पूछा गया तो उन्होंने बताया कि 1989 तक जब तक फिरोजाबाद जिला नहीं बना था तब तक जो आरोपी इस मामले में थे वो मैनपुरी जिले में आते थे, इसीलिए तब तक वो फाइलें धूल फांक रही थी। लेकिन 1989 में फिरोजाबाद जिला बनने के बाद भी 2001 तक इस पूरे मामले में कोई सुनवाई शुरू नहीं हुई थी। 2001 में सुनवाई शुरू होने के बाद भी इस पूरे मामले को न्याय तक पहुंचते पहुंचते 22 साल का वक्त बीत चुका था। 22 साल का वक्त सुनवाई में लग गया और फाइल ढूंढने में 20 साल लग गए। इतने लंबे अंतराल में उस परिवार को क्या कुछ नहीं झेलना पड़ा होगा, अन्याय रोजाना देखना पड़ा होगा, जो घाव उनके बदन पर रोजाना उनसे चिल्लाकर सवाल कर रहे थे कि क्यों ना वो मौत में बदल जाते, क्यों ना उस वक्त वो खून के रिसाव का कारण बनते और पूरे बदन को सुखा देते। कम से कम सरकारी अन्याय का सामना तो लोगों को ना करना पड़ता। 42 साल का समय इस पूरी न्याय व्यवस्था के गाल पर तमाचा मारता है। 2001 में अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार ने एक प्रण लिया था कि हम जल्द से जल्द कोर्ट में मौजूद जितने भी केस पेंडिंग हैं उनको पूरा करने का काम करेंगे, और उन्होंने इस केस की सुनवाई तो शुरू करवा ही दी, लेकिन इस सुनवाई को खत्म होते हुए भी 22 साल का समय बीत गया। प्रेमवती के पड़ोस में रहने वाले एक और व्यक्ति वो कहते हैं कि जब यह घटना हुई तब मैं पैदा भी नहीं हुआ था, लेकिन इस घटना की कहानियों को सुनते सुनते ही मैं बड़ा हुआ हूं और आज मुझे समझ नहीं आ रहा है कि इस बात पर खुश हुआ जाए कि न्याय मिल गया है या फिर दुखी हुआ जाए कि जिन्हें न्याय मिलना चाहिए था वे आज, उनमें से कई लोग आज जिंदा नहीं हैं। और सबसे दयनीय जो कहानी जिस महिला की थी, प्रेमवती, उनकी भी आधे से ज्यादा उम्र बीत चुकी है। कोर्ट ने जिस व्यक्ति को सजा सुनाई है उस व्यक्ति की भी उम्र 90 साल हो चुकी है। आजीवन कारावास की सजा गंगा दयाल यादव को हुई है और 55,000 का जुर्माना हुआ है। आपके इस पूरी कहानी के बारे में क्या विचार है कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। देखते रहिए the Mooknayak, मैं आपके साथ Dharan. धन्यवाद।